तो CM yogi मुख्यमंत्री के द्वारा ये दिशा निर्देश जारी हुए हैं और लोकार्पण व शिलान्यास भी हो चुका है cngplant का, और जैविक खाद भी वहाँ पर बनाया जाएगा और cngplant भी तैयार होगा, ठीक है। यानी कि प्लांट बनाया जा रहा है जिसमें samuh की महिलाओं को काम मिलेगा। मैंने आपको कई वीडियो में बताया है कि जैविक खाद से संबंधित samuh की महिलाओं को ट्रेनिंग दी जा रही है आरसेटी के द्वारा, जो महिलाएं लेना चाहती हैं ले सकती हैं। तो बस वही सब चीज़ें हैं यहाँ पर भी लागू होंगी। samuh की महिलाओं को भी मिलेगा और पुरुषों को भी इसमें काम मिलेगा, जो कि बहुत ही अच्छा होने वाला है आप सभी के लिए। तो पहले आप वीडियो को देखें क्या-क्या अपडेट है और लोकार्पण व शिलान्यास कैसे और कहाँ हो रहा है और कैसे लाभ मिलेगा आपको, काम कैसे मिलेगा वो भी बताएंगे। तो पूरी वीडियो देखिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें।
ने बायो cngplant का शिलान्यास लोकार्पण शिलान्यास किया। गोरखपुर को कूड़े से मिलेगी मुक्ति। चलिए जानते हैं सात अप्रैल की जानकारी है। नगर निगम के चीफ इंजीनियर संजय चौहान ने बताया कि एक साल में कंपनी इस प्लांट को तैयार कर लेगी। इसके बाद शहर का कूड़ा वहां गिरने लगेगा। फिर बायो सीएनजी के अलावा जैविक खाद बनाई जाने लगेगी। कंपनी इस बायो सीएनजी और जैविक खाद का व्यावसायिक इस्तेमाल करेगी, यानी इसे बाजार में बेचेगी और अपना खर्च निकालेगी। आप सभी को हमने बताया था आपको जैविक खाद बनाने के लिए samuh की महिलाओं को ट्रेनिंग दी जा रही है और आरसेटी के द्वारा, बैंक ऑफ बड़ौदा आरसेटी के द्वारा आपको इसमें ट्रेनिंग दिलवाई जा रही है कि जैविक खाद कैसे आप बना सकते हैं। तो वही सब चीज़ें हैं यहाँ पर samuh की महिला को काम मिलने वाला है। चलिए जानते हैं आगे। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने सहजनवा के सुथनी में गीले गीले कूड़े से बायो कंप्रेस्ड नेचुरल गैस बनने वाली प्लांट का लखनऊ में वर्चुअल शिलान्यास किया। डेढ़ सौ करोड़ रुपए यानी कि एक सौ पचास करोड़ रुपए की लागत से प्लांट का निर्माण मुंबई की company Endeavour Enviro Resource Management Private Limited करेगी। काम प्राइवेट पब्लिक पार्टनरशिप मॉडल पर होगा। साथ ही मुख्यमंत्री ने पैंतीस दशमलव चौदह करोड़ रुपए की लागत वाली चौरानवे परियोजनाओं का शिलान्यास व लोकार्पण भी किया है। मुख्यमंत्री ने शिलान्यास कार्यक्रम का नगर निगम सदन हॉल में सीधा प्रसारण प्रसारण किया। सुबह ग्यारह बजे निवर्तमान महापौर सीताराम जायसवाल की मौजूदगी में सभी कार्यों के बारे में विस्तार से बताया। नगर निगम और ग्राम नगर पंचायत में होने वाली कार्यों में सड़क नाली के साथ मटेरियल रिकवरी और फैसिलिटी सेंटर, पानी की आपूर्ति आदि शामिल हैं। यानी कि ये सब काम करवाए जाएंगे। इसके अंतर्गत इस प्लांट में से निकलने वाले गीले कूड़े से बायो सीएनजी गैस के अलावा खाद भी तैयार होगी। नगर निगम की टीम शहर से निकलने वाली गीले कूड़े को प्लांट तक पहुंचाएगी। प्लांट में लगी मशीन के ज़रिए कूड़े की छटाई होगी। इसके बाद ज़रूरत के अनुसार प्लांट में सीएनजी और खाद तैयार होगी। बायो cngplant में रोज़ाना 200 टन गीले कचरे की ज़रूरत होगी। इस कचरे से रोज़ाना 1000 किलोग्राम बायो सीएनजी का उत्पादन होगा। साथ ही 40 टन जैविक खाद बनेगी, जिससे महानगर में रोज़ाना निकलने वाले 350 टन से ज़्यादातर कूड़े का निस्तारण हो जाएगा। इसके बाद आप यहाँ पर जान लीजिए, यहाँ तक कि प्लांट में लगे कर्मचारियों को वेतन आदि भी कंपनी ही देगी। वहीं नगर निगम को केवल ज़मीन उपलब्ध करानी होगी। इस ज़मीन के एवज में प्लांट संचालन करने वाली कंपनी प्रत्येक साल रॉयल्टी के रूप में नगर निगम को छप्पन लाख रुपए भी देगी। पंद्रह साल के बाद कंपनी चलती हालत में नगर निगम को यह प्लांट सौंप देगी। एक साल में प्लांट के शुरू होने हो जाने की संभावना। नगर निगम के चीफ इंजीनियर संजय चौहान ने बताया, एक साल में कंपनी इस प्लांट को तैयार कर लेगी। इसके बाद शहर का कूड़ा वहाँ गिरने लगेगा। फिर बायो सीएनजी के अलावा जैविक खाद बनाई जाने लगेगी। कंपनी इस बायो सीएनजी और जैविक खाद का व्यावसायिक रूप से इस्तेमाल करेगा और यानी इसे बाज़ार में बेचेगा और अपना खर्च निकालेगा। हालांकि नगर निगम को दोनों चीज़ें कुछ कम कीमत पर मिलेंगी। इंदौर में इसे कंपनी के द्वारा प्लांट लगाया जाएगा और उसे अपना खर्च निकालेंगी। हालांकि ये प्लांट जो है वो प्राइवेट कंपनियों को सौंप दी जाएंगी, लेकिन आपको samuh की महिलाओं को इसमें काम दिलाया जाएगा, ठीक है। इस बात का ध्यान रखिएगा। पुरुष भी काम कर सकते हैं और samuh की महिलाएं भी अलग शिफ्ट में काम कर सकती हैं। और बहुत ही अच्छी अपडेट थी आप सभी के लिए। तो प्लीज़ अगर आप चैनल पर न्यू हैं सब्सक्राइब कर लें ऐसे ही अपडेट पाने के लिए, क्योंकि ये जो प्लांट है वो लगभग एक साल लगेंगे अभी इसको बनकर तैयार होने में, उसके बाद आपको काम मिलेगा। तो एक साल तक तो इंतज़ार करना ही पड़ेगा। बाकी जो अपडेट थी मैंने आप सभी के साथ लाइव शेयर किया है, वीडियो को आप भी शेयर कर दें, चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। Thank you.